हेलो गाइस, आप सब ठीक होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं परसोना का hundred percent pure coconut oil. आप इसे अपने बालों में तो क्या, इसे आप अपनी पूरी बॉडी पे भी यूज़ कर सकते हो। ये आपकी बॉडी में मॉइस्चराइज़ का काम करेगा, आपके बालों को मॉइस्चराइज़ देगा, आपके बालों को हाइड्रेट करेगा, जिससे आपके बाल अच्छे रहेंगे, सिल्की रहेंगे। जैसे कई बार क्या होता है कि कई लोग अपने बालों में ऑयल लगाते ही नहीं हैं, उनको ऐसे लगता है कि हमारे बाल चिप चिप में लगेंगे, हमारे बाल मान लो अच्छे नहीं लगेंगे। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें अपने बालों को मजबूत रखने के लिए, उनकी रूट्स को मजबूत रखने के लिए उनमें मान लो उन बालों में ऑयल हमें ज़रूर लगाना चाहिए। अगर आप मान लो हफ्ते में दो बार नहीं लगा पाते तो आप हफ्ते में एक बार अपने बालों में अच्छे से ऑयल की मसाज करें, जिससे आपके बाल जो हैं उनके रूट्स मजबूत होंगे, आपके बाल अच्छे रहेंगे। कोकोनट ऑयल है जो वो हर घर में होता है, क्योंकि मार्केट में कोकोनट ऑयल बहुत सारे हैं। तो जैसे हम मार्केट से कोकोनट ऑयल ले लेते हैं, लेकिन हमें अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते, क्योंकि उनमें बहुत सारा केमिकल्स मिला होता है। तो ये एमवे का जो परसोना का कोकोनट ऑयल है, ये हंड्रेड परसेंट प्योर है, एक नेचुरल है। अगर आप इसी में सब्जी भी बना सकते हो, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट प्योर है, ये एक नेचुरल ऑयल है। तो जैसे आप रात को सोते हो तो सो जब सोने से पहले आप इसे अपने बालों में अच्छे से लगा लें, अच्छे से पाँच दस मिनट के लिए उस बालों में मसाज करें और सुबह आप अपने सिर को जो है वो बालों को वॉश करें। इससे आपके बाल घने, लॉन्ग और लंबे दिखेंगे। जब सर्दियाँ आ गई तो बालों में काफ़ी सारा डैंड्रफ हो जाता है, तो ऐसे में हमें अपने बालों को ऑयल ज़रूर देना चाहिए, बालों में ज़रूर ऑयल लगाना चाहिए, जिससे हमारे जो स्कैल्प है उसके अंदर डैंड्रफ ना हो। आप इस कोकोनट ऑयल से पूरी बॉडी पे मसाज भी कर सकते हो। ये आपकी स्किन को सॉफ्ट, नरम और मुलायम बनाएगा और आपके बालों को भी अच्छा रखेगा। तो अब हम इसकी पैकिंग की बात करते हैं। इसकी पैकिंग है जो वो 500 ग्राम की है। इसका प्राइस दो सौ पैंतीस रुपये है। तो ये प्रोडक्ट है, ये Naturalproduct है। आप अपने बालों में इसे ज़रूर यूज़ करें। आपके बालों को, आपके बाल जो हैं वो अच्छे रहेंगे और आपके बालों के जो रूट्स हैं वो भी मजबूत रहेंगे।
मेरा अपना एक्सपीरियंस मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ, क्योंकि पहले मेरे बाल थे वो बहुत छोटे थे, अच्छे नहीं थे, बढ़ नहीं रहे थे। और जब से मैं इस कोकोनट ऑयल को अपने बालों में यूज़ कर रही हूँ, तब से मेरे बाल भी घने हो गए हैं, लंबे हो गए हैं और मेरे बाल सिल्की सिल्की रहते हैं। तो आप भी अपने बालों में इसे ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि ऑयल तो हमें बालों को देना ही चाहिए। अगर आप बालों में ऑयल नहीं लगाओगे, आपके जो रूट्स हैं वो मज़बूत नहीं रहेंगे, आपके बाल लंबे नहीं होंगे, आपके बालों के, आपके जो सिर है उसमें डैंड्रफ भी हो सकता है। जब सिर में डैंड्रफ हो जाता है तो बाल झड़ने का काफ़ी चांस रहता है। तो ऐसे में आप अपने बालों को अच्छा रखें और आप हफ्ते में एक बार अपने बालों के अंदर ऑयल को ज़रूर लगाएं। अपने बाल लॉन्ग टाइम तक अच्छे रख सकते हो। सो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी हो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।